इश्वर से प्रात्ना है कि हम सबके जीवन में सुक और समृद्धी बढ़ता रहे हैं ठीक है मेरा जो आज का टॉपिक है जिस पर मैं बात करूँगा वो है कि हम हापी इंडिपेंडेंस डे क्यों बोलते हैं ये गलत है क्योंकि जरा सोचके देखिए हिंदुस्तान कभी भी इंडिपेंडेंस डेंडेंस मतलब आत्म निरभर तो उसका अपोजिट होता है डिपेंडेंस मतलब निरभर तो हिंदुस्तान का जो 15 अज़त पंदर्ध आंगस्ट नेस से त анलिसे कली हम लोग ये बोल रहे हैं कि 15 अज़त पंदर्व आगस्ट के बाद independent हुए लेकिन अगर आप इतिहास देखे तो भारत वर्ष या हिंदुस्तान कभी भी किसी पर भी निर्भर नहीं था जिन लोगों ने एक सो नब्य वर्ष तक लूटा उसके पहले भारत के पास इतना पूंजी था कि हम उनके देश जैसे दस देशों को आराम से खिला सके आज भी है ठीक है तो बेसिकली हमारा देश कभी भी निर्भर नहीं था हमारे देश का शिक्षा विवस्ता निर्भर नहीं था हम लोगों का जो क्रिशी शेत्र है वो किसी पर निर्भर नहीं था हम लोगों का जो क्रिशी के बाद एक और जो चीज dalam सबसे इंपॉर्टेंट हो है सुरक्षा देश का ठीक है न वो भी किसी पर निर्भर नहीं था हम लोगों का जो एगरिकल्चर हो गया कल्चर मतलब हम लोगों का जो सभ्यता है वो किसी पर भी निर्भर नहीं था आत्म निर्भर था सही है तो हम लोग के देश पर किसी का राच था वो राच से हमें मुक्ति मिली आजादी ठीक है हम लोगों के तंत्र पर किसी का कबजा था उससे हमें मुक्ति मिली स्वतंत्रता मिली हम लोगों के देश पर किसी ने क्या बोलेंगे हम उसको सब्द को हमारा देश किसी के आधीन था हमें उससे मुक्ति मिली स्वाधीन था ये तीन सब्द है तो हम लोग बेसिकली जो हिंदी में बोलते है आजादी का दिन, स्वतंत्रता दिन या स्वाधीनता दिन ये शक्त-प्रतिशक सही है हम लोग जो अपने राष्प राष्भाषा हिंदी में बोलते है ये शक्त-प्रतिशक सही है लेकिन जो अंग्रेजी में हम लोग बोलते है happy independence day मेरे हिसाब से ये पूरा का पूरा गलत है, यह नहीं बोलना चाहिए, इसके वज़े क्योंकि आजादी, स्वतंत्रता और स्वाधिन्ता इसका अंग्रेजी रूपान्तर होता है स्वतंत्रता दिवस का हार्दिक शुबेच्चा और शुबकामना है कितना अच्छा लगता है सुनने में भी और कहने में भी इसे के साथ इश्वर से प्राटन करूँगा कि हम सब के जीवन में सुक और सम्रिद्धी बढ़ता रहे तैंक यू सो मच, धन्यवाज